नमस्कार, भारत एक्सप्रेस में आपका स्वागत है। मैं हूँ हरिशंकर कुमार। madhya pradesh में एक सप्ताह से मुख्यमंत्री के नाम पर चल रहा सस्पेंस अब खत्म हो गया है और रेस में कई नाम थे, करीब आधा दर्जन नाम थे, उनमें से कोई भी मुख्यमंत्री, फाइनल मुख्यमंत्री का जो नाम सामने आया है उसमें नहीं है और नया नाम है मोहन यादव का। madhya pradesh में बीजेपी विधायक दल की बैठक खत्म होने के बाद सीएम के चेहरे का ऐलान हो गया। मोहन यादव MP के नए सीएम होंगे। बीजेपी ने इनके नाम की घोषणा कर सभी को चौंका दिया। मोहन यादव भी ओबीसी चेहरा हैं। वो उज्जैन दक्षिण विधानसभा सीट से विधायक हैं। संगठन और संघ में उनकी अच्छी पकड़ है। वहीं रेस में चल रहे सभी नेता बाहर हो गए। मोहन यादव के नाम की कहीं चर्चा भी नहीं थी। मोहन यादव ने अपने करियर की शुरुआत छात्र राजनीति से की है। मोहन यादव ने अपनी राजनीति की शुरुआत कॉलेज से ही की थी। वो संघ के बेहद करीबी रहे। उज्जैन के दक्षिण विधानसभा सीट से वो चुनाव लड़ते हैं। जी यादव जाति से आते हैं। madhya pradesh में यादव ओबीसी में आते हैं। इस बार उनके विधानसभा सीट में त्रिकोणीय मुकाबला था। सीएम पद के वो कहीं से दावेदार नहीं दिख रहे थे। उनके नाम की दूर दूर तक चर्चा नहीं थी। पार्टी ने उनके नाम की घोषणा कर सभी को चौंका दिया। विधायक दल की बैठक में जब डॉक्टर मोहन यादव के नाम का ऐलान किया गया तो मंच पर वो पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान के पांव छूते देखे गए और शिवराज सिंह चौहान ने आत्मीयता के साथ सिर पर हाथ रखकर उन्हें आशीर्वाद दिया। मोहन यादव madhya pradesh में बीजेपी का बड़ा ओबीसी चेहरा है। उनके नाम की घोषणा संभवतः 2024 के लोकसभा चुनाव को देखते हुए की गई है। मोहन यादव की शैक्षणिक योग्यता पीएचडी है। वो 2020 में उन्हें शिक्षा मंत्री की जिम्मेदारी दी गई थी और 2023 तक वो इस पद पर रहे। इससे पहले वो कौन है मोहन यादव? उनका जन्म 25 मार्च 1965 को हुआ। अट्ठावन वर्षीय मोहन यादव को दो पुत्र और एक पुत्री हैं। उन्होंने एलएलबी किया है। उन्नीस सौ बिरासी में माधव विज्ञान महाविद्यालय में पहली बार छात्र संघ के सह सचिव चुने गए थे। उन्नीस सौ चौरासी में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद उज्जैन के नगर मंत्री बने थे। 1986 में वो विभाग प्रमुख बने थे। 1988 में मोहन यादव अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद में प्रदेश सहमंत्री बन गए थे। उन्नीस सौ इक्यानवे बिरानवे में मोहन यादव राष्ट्रीय मंत्री भी बन गए थे। इसके बाद उन्होंने संघ से भी जुड़कर लंबे समय तक काम किया है। मोहन यादव के नाम की घोषणा उज्जैन वासियों के लिए सरप्राइज से कम नहीं है, क्योंकि सीएम पद की रेस में इनका नाम कहीं भी नहीं था, लेकिन विधायक दल की बैठक में उनके नाम की घोषणा की गई। वो 2004 से पहले 2010 तक उज्जैन विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष रहे हैं।
जबकि 2011 से 2013 तक MP राज्य पर्यटन विकास प्राधिकरण के अध्यक्ष की जिम्मेदारी संभाली है। वहीं 2013 में पहली बार मोहन यादव विधायक बने थे। इसके बाद से लगातार चुनाव जीतते रहे हैं। वो सिर्फ तीन बार के विधायक हैं। पार्टी ने उन्हें बड़ी जिम्मेदारी दे दी है। इस फैसले से सभी लोग हैरान हैं। जानकारों का कहना है कि मुख्यमंत्री के चयन में संघ की पसंद का ख्याल रखा गया है। संघ में मोहन यादव की अच्छी पकड़ मानी जाती है। वो जमीनी स्तर के नेता रहे हैं। हालांकि अपने बयानों की वजह से मोहन यादव कई बार चर्चा में रहे हैं। इन सब के बीच और करीब आधा दर्जन मुख्यमंत्री के दावेदारों के बीच बीजेपी ने सीएम के लिए एक ऐसे नाम को आगे बढ़ाया जो सबके लिए सरप्राइज रहा। पूरे चुनाव में कहीं किसी मंच से मोहन यादव का नाम इतना जोर शोर से सामने नहीं आया। राजनीति मामलों के जानकार भी किसी चर्चा में मोहन यादव का नाम नहीं ले पाए। बीजेपी का यह फैसला वाकई हर किसी को चौंकाने वाला है। लेकिन अब मोहन यादव के लिए भी बहुत बड़ी चुनौती है, क्योंकि अब 2024 का लोकसभा चुनाव सिर पे है और बीजेपी को 29 में से 29 सीटें बीजेपी चाहती है कि madhya pradesh से जीत कर आए, उनके लोकसभा में उम्मीदवार जीत के आए। और ये सबसे बड़ी चुनौती उन पर रहेगी, क्योंकि उनके साथ बहुत सीनियर नेता सब, क्योंकि वहां ज्योतिरादित्य सिंधिया से लेकर के नरेंद्र सिंह तोमर हैं, शिवराज सिंह चौहान हैं, सबको साथ लेकर चलना, ये बीजेपी कहती भी है कि सबका साथ और सबका विकास, तो उन पर सबसे बड़ी जिम्मेदारी ये भी है कि सभी बड़े वरिष्ठ नेताओं को साथ लेकर चलना, क्योंकि 2024 में लोकसभा में बीजेपी फिर से अपनी दावेदारी कर रही है और कहीं ना कहीं उसके लिए madhya pradesh से भी 29 सीट जीतने की पूरी कोशिश होगी। इसीलिए उन पर सबसे बड़ी जिम्मेदारी है जिसकी भूमिका उनको फिर से निभानी पड़ेगी, क्योंकि सभी वरिष्ठ नेताओं को साथ लेकर चलने से ही बीजेपी कुछ बड़ा कर पाएगी। आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।